न्यू इंडिया और डिजिटल भारत बनाने का शोर modi sarkar में खूब सुनाई दिया है। बैंकिंग से लेकर खरीदारी और पढ़ाई तक सारे काम डिजिटली करने पर जोर दिया जा रहा है, लेकिन इस बीच देश में साइबर सुरक्षा का मुद्दा भी प्रमुखता से उठाया जा रहा है, क्योंकि डिजिटल माध्यमों का गलत इस्तेमाल करते हुए हैकिंग और ठगी भी काफी बढ़ गई है। देश के प्रधानमंत्री का सोशल मीडिया अकाउंट भी साइबर अपराध से नहीं बच सका। ऐसे में आम आदमी के लिए साइबर सुरक्षा कितनी उपलब्ध है, ये एक बड़ा सवाल है। सोमवार को कांग्रेस ने यही सवाल संसद में भी उठाया। देखिए रिपोर्ट। पिछले दिनों देश में तब हड़कंप मच गया था जब पता चला कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सोशल मीडिया अकाउंट न केवल हैक किया गया है, बल्कि उससे कुछ संदेश भी भेजे गए हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी का TWITTER अकाउंट 12 दिसंबर की सुबह 2 बजे के करीब हैक किया गया था। उसके बाद इससे ट्वीट किया गया। ट्वीट में दावा किया कि भारत ने बिटकॉइन को ऑफिशियली कानूनी मान्यता प्रदान कर दी है और सरकार 500 बिटकॉइन खरीद कर लोगों को बांट रही है। वहीं कुछ मिनट बाद ये ट्वीट डिलीट कर दिया गया। उसके बाद दोबारा इसी प्रकार का एक और ट्वीट किया गया और उसे भी कुछ देर बाद डिलीट कर दिया गया, लेकिन तब तक स्क्रीनशॉट वायरल हो चुके थे। इस गड़बड़ी के कुछ देर बाद सवा तीन बजे पीएमओ ने ट्वीट करके बताया कि पीएम नरेंद्र मोदी के TWITTER हैंडल से छेड़छाड़ हुई थी, जिसे सुधार लिया गया है। वहीं इस दौरान साझा हुए किसी भी ट्वीट को अनदेखा किया जाना चाहिए। प्रधानमंत्री का अकाउंट तो सुरक्षित कर लिया गया, लेकिन आम आदमी के अकाउंट्स क्या सुरक्षित हैं? इस मुद्दे को सोमवार को संसद में उठाते हुए कांग्रेस ने कहा कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के TWITTER अकाउंट से छेड़छाड़ की जा सकती है तो आम आदमी की सुरक्षा को लेकर कुछ नहीं कहा जा सकता है। lok sabha में कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने सोमवार को शून्यकाल में ये मसला उठाते हुए कहा, मोदी के अकाउंट से रविवार को कुछ समय के लिए छेड़छाड़ की गई थी, तो ऐसे में आम लोगों के ऐसे अकाउंट की सुरक्षा किस प्रकार की जा सकती है। उन्होंने कहा कि ऐसे समय जब सरकार cryptocurrency पर प्रतिबंध लगाने पर विचार कर रही है और उनके अकाउंट से कुछ समय के लिए छेड़छाड़ की गई थी, तो एक लिंक को ट्वीट भी किया गया था कि सरकार cryptocurrency को मान्यता देने जा रही है। सरकार को ये स्पष्ट करना चाहिए कि क्या वो cryptocurrency को मान्यता देने जा रही है या नहीं। अब देखना होगा कि सरकार इस मुद्दे पर किस तरह जनता को आश्वस्त करती है। DB Live की रिपोर्ट।